जय हो karaulisarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमन हरि बोल। मेरा नाम हर्षिता कोला है और आज हम इस वीडियो में lepan से रिलेटेड सारी बातें जानेंगे, ठीक है। तो अभी सबसे पहले है कि lepan किस किस को कब तक लगाना है, तो मैंने इसके बारे में एक वीडियो डाल रखी है, बट फिर भी मैं इन शॉर्ट इसको बत, बता देती हूँ कि नॉर्मली जिनको थोड़ी बहुत परेशानी रही है उनको तीन महीने तक लगानी है, तीन महीने तक लगाना है। जिनको कोई पेशी वेशी नहीं आती थी, जस्ट नॉर्मली तबीयत हल्की फुल्की तबीयत ख़राब थी तो ठीक है, उनको तीन महीने तक लगाना है। और जिनको पेशी वगैरह आती रही है उनको छः महीने लगाना है। और जिनको असाध्य रोग रहे हैं उनको एक से डेढ़ साल तक लगाना है, ठीक है। बाकी आप इससे ज़्यादा समय तक ही लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि मैंने कई कई लोगों का ऐसा देखा है कि उनको ज़्यादा परेशानी दिखती भी नहीं थी, लेकिन उनको गुरुजी ने तीन तीन महीने से भी ज़्यादा बोला है, ठीक है। तो आप अपनी आपकी परेशानी पर निर्भर करता है, ठीक है, ये चीज़ देख लेना आप। और दूसरा कि lepan क्या ऑनलाइन मंगवा सकते हैं, तो देखिए lepan online आप नहीं मंगवा सकते हैं। lepan lepan अगर आपको चाहिए तो आपको दरबार ही जाना पड़ेगा, ठीक है, दरबार जा कर के आपको ख़रीदना पड़ेगा। और एक चीज़ ये है, एक किसी ने पूछा कि क्या ये सिद्ध lepan हम घर पर बना सकते हैं, तो आप घर पर ये सिद्ध lepan बना ही नहीं पाएंगे, ठीक है। ये lepan सिर्फ अपने karaulisarkar kanpur दरबार में ही मिलता है, माँ बाबा द्वारा सिद्ध किया हुआ lepan रहता है, तो ये lepan आप नहीं बना सकते, ये lepan दरबार ही अवेलेबल करवाता है, ठीक है। और lepan की जो कॉस्ट है, ठीक है, lepan की एक डिब्बी की जो कॉस्ट है वो है बारह सौ पचास रुपये, ठीक है, बारह सौ पचास रुपये एक डब्बी की कॉस्ट है। और lepan जो है उसके साथ एक कपड़ा भी मिलता है। आपको एक lepan की डिब्बी पाँच दिन में ख़त्म करनी होती है, मतलब पाँच दिन तक आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ख़त्म नहीं, मतलब पाँच दिन पाँच दिन तक आप उस डिब्बी को ही, सेम डिब्बी को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, पाँच से छः दिन तक नॉर्मली, बट आप पाँच दिन तक ही लिमिटेड रखें, क्योंकि दरबार में एक डिब्बी का यूज़ पाँच दिन बताया जाता है, ठीक है, ये चीज़। दूसरा कि जब आपका वो lepan बच जाता है पाँच दिन बाद, है ना, तो उसको क्या करना है, तो आप उसको जस्ट बॉडी स्क्रब के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, फेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ये चीज़ें ना करना चाह रहे हैं तो फिर आप उनको अपने पौधों में डाल सकते हैं, ठीक है, बट ऐसे फेंकना मत, क्योंकि वो बहुत ही अच्छी जड़ी बूटियों, मतलब शायद मुझे ऐसा लगता है कि खूब जड़ी बूटियों इन सब से मिल करके बनाए, तो आप उनको ऐसे फेंकेंगे तो मतलब क्यों फेंके, है ना, और सिद्ध चीज़ है, दरबार की है, तो ऐसे मत फेंकना, आप पौधों में डाल दें, ठीक है। और क्या बता सकती हूँ मैं lepan के लिए, हाँ, लेपन का यही है। और हाँ, कुछ लोगों ने ये पूछा था कि क्या हम लेपन अभी हमने प्रक्रिया स्टार्ट नहीं की है तो क्या हम लगाना शुरू कर सकते हैं? हाँ, आप लगाना शुरू कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ, लेपन आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा पर निर्भर करता है, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ कि बहुत सारे लोगों का ये कहना है और मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है क्योंकि मैं भी लेपन लगा रही हूँ, तो क्या है कि बहुत सारे लोगों ने बोला कि हमारे सर में दर्द होता है, नसें खिंचती हैं सर की, और मेरे साथ भी वही कि सर पे भारी भारीपन सा, तो ये होगा। ये मत सोचना कि लेपन कोई साइड इफ़ेक्ट कर रहा है या कुछ, ठीक है। क्या है वो चीज़ जो जमी पड़ी थी ना, वो उसको निकालेगा तो फिर जब निकालेगा तो फिर वो उथल पुथल तो मचेगी ही, तो उससे मत घबराना। लेपन के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। जैसे मैं एक एग्ज़ाम्पल बताती हूँ, एक आंटी थी, ठीक है, तो मैं ईश्वरीय चिकित्सा देख रही थी, काफ़ी पुरानी थी, तो वो बता रही थी कि गुरुजी हमने जब से लेपन लगाना शुरू किया है तो हमारे जो गर्भाशय है उसमें हमेशा सूजन बनी रहती थी, लेकिन जब से हमने लेपन पूरा किया है अपना तीन माह, तो हमारी जो गर्भाशय में सूजन बनी रहती थी वो अब नहीं है, तब से वो सूजन ही ख़त्म हो गई है। तो आप ये देखिए, सर पर आप सूज, सर पर आपके स्वेलिंग होती है और वो स्वेलिंग कहाँ कहाँ नुकसान पहुँचाती है आपके शरीर में, क्या क्या पार्ट्स को परेशान करती है, क्या क्या पार्ट्स को पर प्रभाव डालती है, ठीक है। लेकिन जब आप लेपन लगाते हैं तो वो आपकी पूरी बॉडी पर ही असर करता है, ठीक है। ये नहीं कि किसी को दिमाग की परेशानी होगी तो ही, और किसी को अगर आँख की भी परेशानी है ना तो उसके लिए भी लेपन मेन है, क्योंकि आँख हो या पैर हो या शरीर की कोई नस हो, सबका संबंध हमारे सर से ही है, हमारे नर्वस सिस्टम से ही है। तो लेपन को बिल्कुल हल्की में ना लें। अभी मैं कुछ दिन पहले गुरुजी की एक वीडियो देख रही थी, तो गुरुजी उसमें बोल रहे थे लेपन को आप हल्के में लेते हैं, बल्कि लेपन तो पूरी चिकित्सा का बाप है करके, ठीक है। जो लोगों ने लेपन किया है उनसे पूछो वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, ठीक है। तो लेपन को बिल्कुल हल्के में ना लें, लेपन आप करें, ठीक है। अगर और कोई डाउट आपका बचता है लेपन के लिए तो प्लीज़ आप कमेंट करें। और एक चीज़ और, जिनको भी वीडियोस नहीं मिलती हैं ना तो आप लोग कमेंट करते हैं कि ये बता दीजिए, ये बता दीजिए। मैं समझती हूँ आपकी परेशानी, लेकिन ना आप इस ये जो चैनल है ना maababakipyariharshii, इस पर ऑलमोस्ट सभी टॉपिक पर वीडियोस आ चुकी हैं मेरे हिसाब से, ठीक है। तो आप प्लीज़ एक बार ना उन सभी वीडियोस, मतलब इस चैनल को ना वीडियोस में जा कर के देखिए कि हाँ आपको ना वीडियो के जो कवर है उससे पता लग जाएगा कि ये ये इस पर वीडियो है, इस पर वीडियो है, ऐसे करके आपको एक एक चीज़ पता पड़ जाएगी, ठीक है। तो आप ये करें, और अगर कोई दिक्कत होती तो प्लीज़ आप कमेंट करें। जल्द नहीं तो थोड़ा देर से मैं रिप्लाई करूँगी, बट करूँगी ज़रूर। आप लोगों को परेशानी होने का बिल्कुल मेरा मन नहीं होता कि आपको इतनी सी भी परेशानी हो, आपको हर से हर सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड करूँ, ठीक है। जय बाबा की।